रूस की ओर से युक्रेन पर हमले तेज करने के बाद से युद्ध भैंकर होता जा रहा है पहले से हथ्यारों की कमी से जूज रहे युक्रेन पर संकट मढ़ना रहा है इस बीच युक्रेन के लिए रहत भरी खबर सामने आई है तो वहीं रूस की मुश्किले बढ़ने की संभावना है दरसल हंगरी के प्रधानमंत्री विक्टर ओर्बन ने दावा किया कि यूरोपीय यूनियन और नेटो देश संभावित रूप से यूक्रेन में सेना तैनात करने के लिए तयार है इस दोरान उन्होंने कहा कि ब्रुसेल्स, मॉस्को और कीव के बीच संभर्ष को अपना मानता है और बन ने कहा कि यूरोपीय यूनियन के निताओं का मूड युद्ध जैसा है आज ब्रुसेल्स में युद्ध समर्थक बहुमत है, ब्लॉक की राजनिती युद्ध के तर्ग पर हावी है यूरोपीय यूनियन के राजनिता पहले से ही संगर्ष में इतने डूबे हैं कि वे अपनी रणनीती में खाम्या देखने में विफल है तमाम पैसे और हतियारों के बाव्यूद कीव के लिए स्थिती में सुधार नहीं हो पा रहा है वास्तव में हालात बदतर होते जा रहे है हम पश्चिमी देशों की ओर से युक्रेन में सेना भेजने से एक कदम दूर है ये युद का एक भवर है जो यूरोप क्यों इसकी गहराई में खीच सकता है ब्रिसल्स आग से खेल रहा है हाला कि हंग्री के प्रधान मंत्री ने साफ किया कि बुड़ा पेस्ट खुद को शतुर्ता में घसीटने नहीं देगा किसी भी तरह से युद में प्रवेश नहीं करेगा उनके देश को ब्रुसल्स, वशिंग्टन, संयुक्तरास्ट और नेटो समेथ हर जगे शांती के लिए खड़ा होना चाहिए हम युद नहीं चाहते और हम नहीं चाहते कि हंगरी फिर से महान शक्तियों का खिलोना बन जाए बता दे कि ये कोई पहला मौका नहीं है पहले भी युक्रेन में नेटो सेना भेजने का विचार पश्चमी ने ताओ की ओर से किया गया है फ्रांस के राष्टपती इमैनुवल मैकरॉन ने पहली बार ये मुद्धा फरवरी में उठाया था इस दौरान उन्होंने कहा था कि सभी वी कल्प संभव है कीव के लिए समर्थन की कोई सीमा नहीं है ऐसा दवा है कि मैकरॉन के बयान में शुरू में कुछ नाटो सहयोगियों को चिंता में डाल दिया था जिनोंने तुरंथी ऐसी रणनीतियों से पल्ला जाड लिया हाला कि मैकरॉन को नाटो गुट के कुछ सदस से देशों पे समर्थन भी प्राप्थ हुआ है वही मार्च महिने में पॉलिश विदेश मंत्री ने कहा था कि युक्रेन में रूस के सेन अभियान के लिए पश्चिम की ओर से इजाफे की सक्थ ज़ुरत है एस्टोनियाई रक्षा मंत्री ने अप्रेल में कहा था कि नेटो के प्रतेक सदस्य के पास पहले से ही युक्रेन में सैने कर्मी है जो सलाहकार या प्रशिक्षिक रूए रूप में काम कर रहे है बीते दिनों ब्रिटेन के पूर्व सशस्त्र बलो के राज्जी मंत्री ने दावा किया था कि युक्रेन में नेटो सैनिकों को भेजने पर विचार किया जाना चाहिए इस बीच मस्को ने हालिया घटना करम पर चेताब नी दी है, युक्रेन में नेटो जैनिकों को तैनात करने से अमेरिका के नेत्रत वाला गुट रूस के साथ पूर्ण संघर्ष के कगार पर पहुंच जाएगा राश्टरपती पुतिन ने मार्च में कहा था कि यह पूर्ण पहमाने पर तीसरे विश्वयुद से एक कदम पीछे होगा